Hello friends, good morning, welcome back to my new vlog. तो आज से मैंने शुरू किया है अपना व्लॉग बनाना, क्योंकि आप सबके ना बहुत सारे कमेंट्स आते थे कि आप डेली रूटीन शेयर करो और बहुत सारी चीज़ें, तो मैंने सोचा कि ठीक है आज से मैं शुरू करती हूँ। तो अभी बज रहे हैं सुबह के छः और मैं आज जल्दी इसलिए उठ गई हूँ क्योंकि मुझे एडिटिंग करनी थी, क्योंकि शाम में मुझे टाइम नहीं मिल पाया था रात के टाइम में। तो मैंने सोचा कि आज थोड़ा सा जल्दी उठ जाऊंगी और सुबह सुबह ही एडिटिंग कर लूँगी, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि मन नहीं करता है। तो यहाँ पे मैं अर्ली मॉर्निंग उठ गई थी कि वॉइस अच्छे से ओवर कर दूँ, सारी चीज़ें कर दूँ, एडिटिंग वगैरह कर दूँ। बट सबसे पहले उठ के मैंने अपनी थायराइड की मेडिसिन खाई। उसके बाद आजकल थोड़ा सा ना मुझे स्टमक का प्रॉब्लम चल रहा है, तो उसके लिए मैंने इसबगोल पीना शुरू किया है। बट हाँ, कहते हैं कि इसबगोल वैसे नुकसान तो नहीं करता ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, क्योंकि मुझे थोड़ी सी कॉन्स्टिपेशन और थोड़ी सी गैस की प्रॉब्लम चल रही है अभी प्रेगनेंसी में। तो मुझे पहले भी मतलब <laughs> मेरी जो भाभी हैं, सिस्टर इन लॉ है, उन्होंने ड्यूरिंग प्रेगनेंसी ये पिया था, तो उन्होंने बोला सेफ़ है तो आप पी सकते हो, बट हाँ क्वांटिटी बहुत कम पीनी होती है, वीक में एक या दो बार ले सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं लेना होता है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मतलब बहुत कम क्वांटिटी में एक स्पून रखती हूँ और उसमें मैं और श्याम हम दोनों ही पी लेते हैं। पहले मैं बहुत थिक सा पीती थी, बट now these days मैं ना बहुत थिन पीती हूँ और मुझे ना ज़्यादा बेनिफिट लगता है थिक के कंपैरेटिव, अगर मैं ज़्यादा थिन ही इसबगोल पीती हूँ तो। और उसके बाद ये नींबू का अचार था जो कि ऑलमोस्ट ना अब रेडी हो चुका था। <laughs> जब मैं यहाँ आई थी नैरोबी से तब मैं लेमन लेके आई थी, आप सबको याद होगा अगर आप सब मेरे व्लॉग देखते हैं तो, तो मैंने अचार डाला था। तो कल रात में जब मैंने खाया तो मुझे लगा हाँ यार टेस्ट सही है। तो अभी ऑलमोस्ट गल गया था, तो ऑलमोस्ट गल गया था तो मैंने सोचा कि अब इसे दूसरे बॉक्स में ट्रांसफ़र कर देते हैं, मतलब शीशी वाले बॉक्स में। उसके बाद यहाँ पे मैं थोड़ा बहुत काम करती हूँ जो मुझे लगता है कि हाँ मैं खुद से कर सकती हूँ आराम से, सारे काम मैं नहीं करती हूँ क्योंकि मेरा कुकिंग का, शूट का इतना काम होता है कि मेरी बॉडी उसी चीज़ में टायर्ड अच्छी खासी हो जाती है, इसलिए मैं ज़्यादा हाथ नहीं बटा पाती हूँ। बट यहाँ पे सबसे पहले मैं अपना सोफ़ा वगैरह सेट कर लेती हूँ। अभी जॉयस आई भी नहीं है, श्याम अभी ऑफिस भी नहीं गए थे और मॉर्निंग में मुझे शाम के लिए ब्रेकफास्ट बनाना नहीं होता, वो फ्रूट्स वगैरह ही खा के चले जाते हैं most of most of the time के। अभी ड्यूरिंग प्रेगनेंसी तो फ्रूट्स ही खा के जा रहे हैं। और यहाँ पे मैं अपना बेड वेड सही कर रही हूँ। बेड वेड सही करने के बाद मैं गई किचन में, क्योंकि मैंने आप सबको बताया था कि क्या होता है कि सारे बॉक्सेस पता है इतने तरह के स्पाइसेस वगैरह यूज़ करने पड़ते हैं वीडियो शूट के लिए, कभी इटालियन, कभी चाइनीज़, कभी इंडियन, नॉर्थ इंडियन, तो मतलब सारे स्पाइसेस ना ऊपर नीचे इतने ज़्यादा हो जाते हैं। मैं सच बता रही हूँ, मैं ना इस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा इरीटेट होती हूँ किचन में। एक तो मैं सोचती हूँ किचन में काम करो बट किचन गंदा नहीं होना <laughs> चाहिए ऐसे वाला। तो यहाँ पे मैं सारे हर्ब्स वगैरह कोशिश करती हूँ कि ऊपर रहें जो मुझे अच्छे से विजिबल हो जाए, और नीचे जो ज़्यादा यूज़ होती हैं चीज़ें वो रखती हूँ मैं। उसके बाद सोचा थोड़े बॉक्सेस वगैरह भी नॉर्मल, ज़्यादा क्लीन तो नहीं बट थोड़े थोड़े से ऊपर से ही क्लीन कर देती हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा गंदे से हो रहे थे मसाले वसाले निकालने के बाद। कई बार तो क्या होता है मुझे स्पून वगैरह नहीं मिलता है ना, तो मैं डब्बे का जो ढक्कन होता है ना, उसी को अंदर घुसा के सामान निकाल लेती हूँ। और यहाँ पे मैंने सोचा कि सारे ना जो भी मसाले अभी ख़त्म हो रहे हैं, उन सबको भी फिल कर ही लेती हूँ। और अब ऑलमोस्ट शाम रेडी भी हो चुके थे, जॉयस भी आ चुकी थी। तो जॉयस को मैंने बोला फटाफट से कि जाओ अंदर वाले रूम में से सारे स्पाइसेस जो फिनिश्ड हैं वो ले आओ। Now these days Joyce को ना अब सारे स्पाइसेस वगैरह पता चल गए। पहले तो मुझे ऐसा लगा जॉयस ना पहले मैदे में, बेसन में, चावल के आटे में कंफ्यूज हो जाती थी, बट अभी मैंने उसको ना हिंदी में ही नाम याद करवा रखा है, चावल का आटा कौन सा होता है, बेसन किसे कहती हूँ मैं, आटा किसे कहती हूँ, क्योंकि कई बार ऐसा होता है इंग्लिश में ना बोलने का मन ही नहीं करता इन चीज़ों को। तो वो बहुत सब कुछ उसे याद हो गया। और सच बताऊँ तो इससे मुझे बहुत हेल्प मिल जाती है जॉयस से इन सारी चीज़ों को लेके। अभी बेचारी थोड़े दिन से वो भी परेशान है, नहीं तो अगर मैं उसको बोल देती हूँ ना कि ये सब खुद ही कर ले, सोफ़ा सेट, बेड सेट, वो सब कुछ कर लेती है। बट अभी उसका जो टोटो है वो थोड़ा सा बीमार चल रहा है, बट वो फिर भी ऑफ नहीं ले रही है मेरी वजह से, क्योंकि उसे पता है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ और मैं अभी ज़्यादा काम नहीं कर पाती हूँ, मेरे पास खुद का ही इतना ज़्यादा काम होता है। इवन मैं उसको बोलती भी हूँ कि तुम थोड़ा लेट आ जाओ या किसी और को भेज दो, मैं उसे पे कर दूँगी, बट वो बोलती है नहीं मम्मा मैं ही आऊँगी। मतलब उसको भी पता नहीं क्या है, अटैचमेंट है या जो भी कह लो, उसे भी अच्छा लगता है, एक बार वो आती ही आती है, उसके साथ भी ऐसा है। तो उसके बाद फटाफट से यहाँ पे ना, मतलब ऐसे तो मैं मॉर्निंग में breakfast most of the time बना लेती हूँ, बट आज मैंने क्या किया था, रात में सब्ज़ी बहुत ज़्यादा बना बना ली थी मैंने कि सुबह सुबह ब्रेकफास्ट में ना रोटी और सब्ज़ी ही खा लूँगी। तो यहाँ पे गरम गरम रोटियाँ बना रही हूँ। तो जॉयस तो स्पाइसी नहीं खाती है ज़्यादा, तो मैंने क्या किया, मैं क्या करती हूँ उसके लिए नमक वाली <laughs> रोटी बनाती हूँ और ख़ुद के लिए प्लेन रोटी बनाती हूँ। तो यहाँ पे फटाफट से मैंने दो रोटी जॉयस के लिए बनाई थी, दो रोटी अपने लिए बनाई थी। तो मैंने चारों रोटियों में फटाक से घी लगा लिया। <laughs> और जॉयस एक दिन बोलती भी है कि मतलब मुझे ना घी वाली रोटी ज़्यादा अच्छा लगने लग गई है कंपैरेटिव टू ऑयल वाली। तो यार ठीक है यार, थोड़े से घी में क्या ही जाता है, वो खा भी लेगी, तो मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं लगती इन चीज़ों में। अगर छोटी, मेरा तो हमेशा से यही कहना होता है, अगर छोटी छोटी चीज़ों से अगर किसी को खुशी मिलती है ना तो वो खुशी दे दो। बट यहाँ पे मैंने जॉयस से भी पूछा कि सब्ज़ी खानी है, तो उसने बोला कि अगर तीखी है तो थोड़ी सी दे दो और अगर तीखी नहीं है तो कम दे, ज़्यादा दे देना। मैंने नहीं भाई तीखी तो है, <laughs> बट फिर मैंने उसको थोड़ी सी सब्ज़ी दी, साथ में मैंने चाय चढ़ा लिया और मैं चली गई रोटी सब्ज़ी खाने। उधर जॉयस भी अपना ब्रेकफास्ट कर रही थी, नहाई धोआई, थोड़ा सा आराम किया शूट करने से पहले। उसके बाद फटाफट से अपना ट्राईपॉड ये सारी चीज़ें लेके मैं किचन में चली गई। तब तक जॉयस ने भी ना सारा काम कर दिया था। लाइक किचन आप देख सकते हैं कितना क्लीन है। और शाम में जब जाती हूँ ना किचन में, जब एक बार का शूट कंप्लीट हो जाता है तो भाई साहब किचन की हालत देखने वाली होती है। हॉल वॉल सब एकदम चकाचक क्लीन हो रखा है यहाँ पे। तो अब मैं जा रही हूँ, आज मुझे बनाना था, मतलब मैंने सोचा था मुझे शूट जो करना है वो एग लबाबदार का शूट करना है। उसके बाद मैं टोमेटो सॉस बनाऊँगी क्योंकि बहुत टाइम हो चुका था। मैंने केचप वगैरह सब कुछ बाहर से ही ख़रीदना शुरू कर दिया था, मैं घर में बनाती भी नहीं थी और सही बताऊँ तो मार्केट वाला जो केचप यहाँ मिलता है ना केनिया में, अगर आप बहुत अच्छे ब्रांड का लेते हो तो इतना एक्सपेंसिव होता है मतलब मत पूछो। और अगर आप लोकल लेते हो ना तो वो पता है क्या करते हैं मतलब थिक करने के लिए टोमेटो केचप को कॉर्नफ्लावर यूज़ कर लेते हैं, जिससे जब भी आप उसे खाओ ना तो जेली जेली सा आता है। तो मुझे ना उसमें इतना मज़ा नहीं आता और मुझे ऐसा लगता है कि अगर यहाँ पे एक टमाटर टेन रुपीज़ का पड़ता है मुझे तो उस हिसाब से आप देख लो कि दस टमाटर अगर बड़े वाले ले लूँ ना तो उसमें मतलब अच्छा खासा टोमेटो केचप बन जाएगा। तो रेसिपीज़ वगैरह आपको पता ही है कि ये वाला व्लॉग तो मेरे व्लॉग वाले चैनल पे जाएगा, बट किचन वाले पे सारी चीज़ों की रेसिपीज़ चली जाएँगी, टोमेटो केचप की और एग लबाबदार की सारी चीज़ें। तो यहाँ पे मैंने फटाफट से पहले ना दाल चढ़ा दिया है और यहाँ पे मैं चॉपिंग करने लग गई हूँ ऑनियन वगैरह की सारी चीज़ों की। पहले मैं कोशिश करती हूँ कि सारी प्रिपरेशन वगैरह कर लूँ, उसके बाद मैंने पैन चढ़ाया और कैमरा स्टैंड लगाया और अपना शूट वूट कर लिया। यहाँ पे रोटियाँ बना रही हूँ, तब तक शूट सारा हो चुका था। उसके बाद दोबारा से मैंने यहाँ पे स्लैब वगैरह क्लीन किया, क्योंकि मैंने बोला ना बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, अगर इतना भी क्लीन ना करूँ ना तो बस बैंड बज जाती है। तो हमारा खाना वाना सब रेडी हो गया था और यहाँ पे मैं भी अपना लंच करने जा रही हूँ और यहीं पे ये व्लॉग ख़त्म होता है। And thank you for watching my video.